अभी की ये लो बीम ही है, लेकिन इतने दिन से ये जो डिस्टेंस था हमारा कार से ले, लेके प्रोजेक्टर का, अभी ये पूरा फुलफिल करेगी ब्लैक मैजिक हेला की लाइट। दोस्तों आज मैं वही सही चीज़ों के बारे में बात करना चाहूँगा जो आपको आपकी KIA CARENS में इंस्टॉल करनी चाहिए, और अगर वही सही चीज़ आपने इंस्टॉल नहीं की तो आपकी कार अधूरी है, चाहे प्रीमियम रहे, प्रेस्टीज रहे, प्रेस्टीज प्लस रहे। चलें जरा अंदर और एक एक करके आज डिटेल में आप लोगों को मैं समझाना चाहूंगा। यह है इंटीरियर। इंटीरियर में सबसे लग्जूरियस क्या है दोस्तों? Seat cover, door padding, pillar wrap, steering. नहीं दोस्तों, सबसे लग्जूरियस है ये डैशबोर्ड। कंपनी ये जो हाई ग्लॉस टेक्नो प्रिंट वाला डैशबोर्ड कब देती है? जब आप टॉप वेरिएंट देते हैं, लाखों रुपया देते हैं। ये बेस वेरिएंट है दोस्तों। बेस वेरिएंट में इस तरीके से डैशबोर्ड आता है रॉ फिनिश का। हम इसमें लेदर रैप कर सकते हैं। लेदर रैप अच्छा है लेकिन सही नहीं है। सही ये replaceable high gloss techno print वाला आता है। इसमें लेफ्ट साइड में ग्लास होल्डर्स आते हैं, बहुत ज़रूरत की चीज़ है। राइट साइड में कॉइन बॉक्स आते हैं। एक एक जो इसकी टेक्नो प्रिंट है ये इसे नेक्स्ट लेवल बनाता है दोस्तों। इसी के लिए वीडियो मैंने स्टार्ट किया, आपको सही चीज़ इंस्टॉल करनी ही चाहिए और ये सही चीज़ है आपके KIA CARENS के लिए। मैं सेकंड चीज़ में आना चाहूँगा, क्रूज कंट्रोल बहुत काम की चीज़ है। कंपनी भी क्रूज कंट्रोल आप हायर वेरिएंट लेंगे तब जाके देती है और ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। क्रूज कंट्रोल आपको इंस्टॉल करना चाहिए। गियर नॉब दोस्तों, इसमें रेगुलर ही गियर नॉब लग के आता है। ये टॉप वेरिएंट का हम गियर नॉब लगा के देते हैं। और दोस्तों ये फील है, फील। कैमरा ये चीज़ जस्टिफाई नहीं कर सकती है, ये टोटली फील है। प्लेयर हमने वंस अगेन सेंटा रोजा 985 वर्जन इसका 11 है, 1280 इसकी पिक्सल्स क्वालिटी है। एप्पल कार प्ले वायरलेस है, एंड्रॉयड ऑटो भी इसके साथ वायरलेस है। अमेजिंग प्रोडक्ट है, विथ ए एच डी कैमरे के साथ हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल किया है। चारों डोर में हमने प्रीमियम डैम्पिंग की हुई है and Soni E S series के कोएक्शल्स हमने इंस्टॉल किए हैं। आप देख सकते हैं फील किस तरीके से आता है, सही चीज़ क्या है। एम्बियंट लाइटिंग एक शौक की चीज़ है दोस्तों, आप लगा भी सकते हैं और नहीं भी लगा सकते हैं। कस्टमर की रिक्वायरमेंट थी, इसी के लिए हमने इंस्टॉल किया है। लेकिन ये चीज़ में इन्वेस्टमेंट कीजिए, आपने लाखों रुपया खर्चा किया है अपनी कार में अच्छा बनाने के लिए, लेकिन सही बनाने के लिए थोड़ा सा तो और खर्चा कीजिए दोस्तों। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से, किस तरीके से ये लग्जूरियस बनाता है। अब आएंगे Front profile of the car में ये कार में अगेन जो हमने फोक लैम्प्स इंस्टॉल की हुई है, ये हेला की लेटेस्ट फोक लैम्प्स आई हुई है for the Kia Carens car के लिए। इसे ब्लैक मैजिक बोलते हैं। अमेजिंग इसकी फिटमेंट है, वायरिंग के साथ आती है, कपलर टू कपलर फिटमेंट के साथ आती है। फोक लैम्प हो तो ये हो, वरना ना हो। प्रोजेक्टर वगैरह आफ्टर मार्केट के इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन इसमें वो चीज़ में मज़ा नहीं है। इसमें एक स्पॉट आती है, एक फ्लड आती है और इसका डिटेल वीडियोस भी मैं बनाऊंगा। ये इसकी फिटमेंट अमेजिंग है। हेडलाइट में CBI Pro प्रोजेक्टर्स हमने इंस्टॉल किए हैं और DRLs भी हमने इंस्टॉल की है। चाहे आप LED लगा लीजिए, चाहे आप HID लगा लीजिए या चाइना के 200-300 वॉट वाले कुछ भी लगा लीजिए, सही चीज़ है तो ओसराम CBI Pro दोस्तों। Side profile of the car में ये कार को हमने ड्यूअल टोन किया हुआ है। सिल्वर कलर की कार है विद ड्यूअल टोन कॉम्बिनेशन के साथ। हाई ग्लॉस PPF हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल की है। एक ड्यूअल टोन के साथ एक लुक टोटली चेंज हो जाता है। और अगर एक स्पोर्ट्स लुक देना है, एक अलग से स्टैंड आउट देना है, एक 50 किया CARENS कार चले और हमारी कार कुछ अलग दिखे, तो इस तरीके से अपग्रेड करनी ही पड़ती है। एक्स लाइन के 16 इंचेस के किया जेन्युइन के एलॉय व्हील हमने इंस्टॉल किए हैं। दोस्तों सही एलॉय व्हील जेन्युइन है, चाहे आप 16 लगाइए चाहे आप 17 लगाइए, सही आपकी कार के अंदर सिर्फ जेन्युइन एलॉय व्हील है। ये बॉडी से फ्लश आते हैं, आफ्टर मार्केट जो मर्जी लगा लीजिए वो बॉडी से बाहर आते हैं और एट लास्ट जेन्युइन जेन्युइन ही होता है। एक लुक तो देखिए किस तरीके से आ रहा है। साइड की फुटस्टेप, जेनेसिस फुटस्टेप हमने इंस्टॉल की है जो फ्लश फिटिंग के साथ आती है। ये बिल्कुल भी बॉडी से बाहर नहीं आती है, एक होल भी मारने की हम लोगों को ज़रूरत नहीं है। फुटस्टेप भी लग गई, शैबी भी नहीं दिखती है और हमारी जितनी ज़रूरतें हैं पूरी हो गई है। आउटर हैंडल्स हमने रिप्लेस किए हैं। लग्जूरियस इंटीरियर से डैशबोर्ड बनाता है तो सही मायने में खर्चा ये चीज़ का है, ये फील है। 10 बार हम खोलते हैं, 10 बार हम बंद करते हैं, स्टिक ऑन हैंडल्स अच्छे दिखते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट ये चीज़ पे कीजिए। किया जेन्युइन के डोर वाइजर हमने इंस्टॉल किए हैं, आफ्टर मार्केट नहीं है। किया जेन्युइन की डोर वाइजर की एक खास बात रहती है जो क्रोमियम सेंटर में रहता है, आफ्टर मार्केट वाले ऊपर रहते हैं। लेकिन करना ही क्यों है, आज का वीडियो सिर्फ आप लोगों तक बताना है।
आप अपना पैसा सही जगह पे इन्वेस्ट कीजिए। एक कार का लुक तो देखिए किस तरीके से आता है। रूफ रेल्स भी हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल की है, लोअर विंडो गार्निश भी हमने इंस्टॉल किया, लेकिन एक पाँच सेकंड एडमायर करके देखिए ये सिल्वर कलर की एक्स लाइन किस तरीके से लग रही है। और प्राउडली क्यों? क्योंकि ये बेस वेरिएंट है दोस्तों। अंदर से क्या बाहर से क्या, कोई देख के बोल ही नहीं सकता है कि ये KIA CARENS का बेस वेरिएंट है। और आज की तारीख में अगर वैल्यू फॉर मनी है तो ये बेस वेरिएंट है दोस्तों। Rear profile of the car में genuine shark fin antenna with 100% FM working के साथ हमने इंस्टॉल किया है। रियर बम्पर क्रोम गार्निशिंग जो मैंने पिछले वीडियो में बताई थी, ये रिप्लेस वाली आती है, स्टिक ऑन नहीं है। स्टिक ऑन से अच्छी लग सकती है गाड़ी, लेकिन सही नहीं है। लाइफ चाहिए तो ये चीज ही आपको इंस्टॉल करनी पड़ेगी। अब आएंगे इंटीरियर में। हमारी चारों भी डोर की लेदर रैपिंग आप चेकआउट कर सकते हैं कि हम किस तरीके से लेदर रैपिंग करते हैं with the active ambient lighting के साथ है दोस्तों। फ्रंट में O R V M mirrors जो हमने इंस्टॉल किए हुए हैं वन टच स्विचेस के साथ है। मैं बोलूंगा मिरर लगाना आसान है, लेकिन सही क्या चीज है, जो अंदर की जो शेस आते हैं वो भी टॉप वेरिएंट के आप इंस्टॉल कीजिए, तब जाके ये चीज का फील आएगा। इसमें रेगुलर वो मैनुअल मिरर लग के आते हैं, वो होल वाले शायद फिर उसको ऑल्ट्रेशन करो, वो चीज़ के अंदर मज़ा नहीं है दोस्तों। वन टच स्विचेस के साथ हमने इंस्टॉल किए हैं। हमारी चारों डोर की लेदर की रैपिंग एंड पैडिंग वर्क आप चेकआउट कर सकते हैं। सीट कवर की fit and finishing ice grey with black colour का लाइटनिंग पैटर्न है, सेंटर परफोरेशन के साथ है। हमारी फिट एंड फिनिशिंग आप चेकआउट कर सकते हैं। स्टीयरिंग का लेदर रैप भी हमने ये कार के अंदर किया हुआ है। ये कार में हमने स्टीयरिंग रिप्लेस नहीं की हुई है, हमने लेदर का रैप किया हुआ है ये कार के अंदर दोस्तों। लेकिन ये जो कॉइन बॉक्सेस और ग्लास होल्डर आते हैं, ये बहुत ज़रूरत की चीज़ है, विद द टेक्नो प्रिंट के साथ आते हैं दोस्तों। और क्रूज कंट्रोल, घेर नॉब, उसके क्या कहने, वो तो आप जानते ही हैं कि कितनी काम की चीज़ है। लेकिन सीट कवर बहुत प्यारे लग रहे हैं, एक पॉजिटिव वाइब आ रहा है ये सीट कवर में जो हमने इंस्टॉल किए हैं। जो हेला की, हेला जर्मन की हमने जो फोक लैम्प्स इंस्टॉल की हुई है। मैं हर वक्त क्यों ब्रांड आप लोगों को सजेशन देता था, मेरे कितने KIA CARENS के वीडियोस आप देख लीजिए, लेकिन मैंने नहीं लगाई थी तो नहीं लगाई थी, चाइना की नहीं लगाऊंगा। जो है ब्रांड है, फ्लश फिटिंग के साथ है दोस्तों। कोई चीज़ उन्होंने कोई कार के लिए डिज़ाइन की हुई है तो अमेजिंग है। इसमें दो मॉडल आते हैं, फ्लड फ्लड एक मॉडल आता है, एक स्पॉट आता है और दोनों का मैं डिटेल बनाऊंगा। अगर मैंने बोला है तो मैं ज़रूर आप लोगों को बनाऊंगा। और ओसराम के तो क्या कहने। तो आज का वीडियो कुछ अलग था। आज आप लोगों को बताना था कार को अच्छा बनाना है या सही बनाना है। आप अपना पैसा सही जगह पे इन्वेस्ट कीजिए जो सालों साल चले। एक हमारी कार जो बनी हुई रहती है ना, वो किधर भी रहे पहचानी जाती है कि किस तरीके से हम काम करते हैं। हमारा एक पर्सनल टच रहता है हर एक कार के अंदर, जो हम इतने डिटेल में आप लोगों को बताते हैं। और थैंक यू दोस्तों, जो पिछले वीडियो में आप लोगों ने क्या प्यार दिया, वो तो मैंने मजाक में ही वो बनाया था, अच्छी चीज़ सही चीज़, लेकिन आप लोगों ने इतना प्यार दिया, इतने मेरे को फ़ोन आए वो वाली चीज़ में, बोलता मज़ा आ गया, आपने हर एक चीज़ हमें डिटेल में बताई है। मैं चाहे 16 इंच लगाऊं, चाहे मैं 17 इंच लगाऊं, चाहे आप मैं बोलूँगा लग्जरी लाइन के लगाइए, लेकिन दोस्तों जेन्युइन लगाइए, मेरे से मत लगाइए। ऑल ओवर इंडिया में किधर भी आपको मिलेगा। अगर आपको सुखी रहना है तो ये चीज़ ही आप इंस्टॉल कीजिए, लेकिन बिना डैशबोर्ड के आपकी कार अधूरी है। मैं बोल रहा हूं आपको, इन्वेस्टमेंट कीजिए वो चीज़ में। बहुत लिमिटेड स्टॉक है, बहुत लिमिटेड है, ग्रैब कर लीजिए मौका। बार बार ये चीज़ें नहीं मिलती है। पाँच साल गाड़ी वापरोगे, पाँच साल मुझे याद करोगे कि मैंने जो जो चीज़ें सजेशन दी है। अब बात करेंगे हेला की ब्लैक मैजिक लाइट जो हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल की है। दोस्तों बहुत टाइम से सब लोगों को वेट था, एक प्रॉपर फोक लैंप्स हमें चाहिए। अभी दोस्तों ये ऑन मोड है, only Hella black magic on है, ये ऑफ मोड है। परफेक्शन आप देख सकते हैं इसकी किस तरीके से है। परफेक्शन मीन्स दोस्तों आज की तारीख में जो हमारे पॉट होल्स वगैरह आते हैं, हमने हेडलाइट में ओसराम के प्रोजेक्टर तो इंस्टॉल किए हैं लो बीम हाई बीम के लिए, लेकिन what about the fog lamps? Perfect नहीं थी, लेकिन ये परफेक्ट है। आप चेकआउट कर सकते हैं दोस्तों, परफेक्टली यहां से स्टार्ट होते हैं जो आज की तारीख में हमको दिखना चाहिए पॉट होल्स वगैरह, ये परफेक्ट लाइट्स आई हुई है ईच एंड एवरी कार के लिए, लेकिन स्पेसिफिक इन्होंने KIA CARENS के लिए डिजाइन की हुई है। प्रोजेक्टर हेडलाइट में भी लगा है, अगर फोकलैम्प में भी प्रोजेक्टर्स लगा दूंगा तो ये डिस्टेंस कैसे कवर होगा हमारा? आप समझ रहे हैं मैं आप लोगों को क्या चीज़ समझाना चाहता हूं। तो ये हेला ब्लैक मैजिक है और ये स्प्रेड लाइट है, आप चेकआउट कर सकते हैं।
अभी और एक चीज़ कैसा है दोस्तों, ये है ऑफ मोड। अब बात करेंगे हमारी प्रोजेक्टर की, जो हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल किए हैं। अभी की ये लो बीम ही है, लेकिन इतने दिन से ये जो डिस्टेंस था हमारा कार से ले, लेके प्रोजेक्टर का, अभी ये पूरा फुलफिल करेगी ब्लैक मैजिक हेला की लाइट दोस्तों, जो हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल की है। ये टू इन वन धमाका है जो हमने ये कार के लिए प्रेजेंट किया है। 200 मीटर्स तक है दोस्तों, इसमें ब्रांड है, क्वालिटी है, वारंटी के साथ है, कपलर टू कपलर है। एक दिल था ये लाइट का भी वीडियो बनाने के लिए, जो परफेक्टली जैसे कि हमारी गाड़ी स्टार्ट होके हमें लाइट का फ्लो मिलना चाहिए। आप प्रोजेक्टर्स वगैरह भी हम इंस्टॉल कर लीजिए, कुछ भी इंस्टॉल कर लीजिए, एग्जैक्ट ये लाइट का फ्लो नहीं मिलता है। लाइट का फ्लो ये चीज़ के अंदर है जो हमने इंस्टॉल किया है। तो ये हेला ब्लैक मैजिक आपको किस तरीके से लगी है ये भी ज़रूर बताना। ये स्प्रेड लाइट है, इसमें स्पॉट लाइट भी आती है, मैं उसका भी वीडियो आप लोगों तक प्रेजेंट करूंगा। लाइट लगानी है अपने लिए लगानी है, सामने वाले को तकलीफ देने के लिए नहीं लगानी है। तो इसी के लिए ये भी हेला ही हमने सजेशन दिया है। और हेडलाइट के तो ओसराम के क्या कहने, उसमें तो आप लोगों ने सुपर रिस्पॉन्स दिया है। एक कमी रह रही थी हर वक्त बम्पर में और बहुत कमेंट्स आ रहे थे, तो हम लोगों ने ये लाइट इंट्रोड्यूस की है। अगर ये भी आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। प्राउड ओनर इमरान भाई हमारे साथ हैं silver Kia Carens X line के। दोस्तों अभी डे बाय डे इतने किया CARENS में हम अपग्रेड्स लेके आ रहे हैं ना, सिर्फ अभी प्रीमियम की इतनी डिमांड आ गई है, जो चाहे एडिशन, चाहे X line, tech line, GT line, जो चाहे आप बना सकते हो, लेकिन सब कुछ सही चीजें जो मैंने बताई है। इमरान, बिफोर एंड आफ्टर आपने कार देखी, how was your experience?
First of all thanks to Tanveer भाई। जो आपने जो कमिटमेंट किया था वो जो ट्रांसफॉर्म किया तो मैं तो दो मिनट के लिए गाड़ी कल देख के एकदम नेक्स्ट लेवल हो गया है। सो, जो कमिटमेंट करते हैं और हर बार एक ही चीज़ बोलते हैं कि मैं ओरिजिनल पार्ट्स तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। सो एवरी टाइम वो ओरिजिनल पार्ट्स का ही वो यूज़ करते हैं। और मैग्निफिसेंट जो बनाए जो है वो बहुत नेक्स्ट लेवल का है। सो thank you Tanveer भाई।
Thank you Imran, thank you so much for trusting us. Usman भाई,
गाड़ी तो एकदम एक नंबर बनी है एकदम चांस ही नहीं है। जैसा बोले उससे ज़्यादा। स्टेयरिंग वगैरह हर चीज़ गाड़ी का लुक वाइज तो एकदम चांस ही नहीं है एकदम। तनवीर भाई तो एकदम बेस्ट काम पे तो बॉम्बे का नाम एक number.
thank you sir, thank you so much.
Manish.
Please Manish, before and after. और जब ये कार आई थी, ये कार कब आई थी, वो मिस्टर पवन सर की कार इन्होंने देखी थी, क्या वो भी सोचे कि किस तरीके से कार अपग्रेड होती है। कार देखी, सिर्फ चाबी दी, बोला do whatever you want to do it. Mahesh, how was your experience?
Car हम लोग ने एकदम बेसिक कार परचेस किया था, उसमें कुछ भी एक्सेसरीज नहीं है। और जब भी एक्सेसरीज फिट करने के बाद भी ये कोई नहीं बोला कि बाहर से काम किया करके, एकदम कंपनी फिटिंग काम, कंपनी का ओरिजिनल एक्सेसरीज, कंपनी का ओरिजिनल टायर वगैरह सब कुछ कंपनी से किया है इन्होंने। एकदम बेस्ट काम है, एकदम सही।
Thank you sir, thank you so much. Silver colour की कार, लेकिन मैं बोल रहा हूँ, मैं क्रेटा में भी बोलता हूँ फेवरेट कलर सिल्वर है। सर ने भी बोला कौन सा, मतलब सिल्वर कलर लो। सिल्वर कलर जब एक्स लाइन में अपग्रेड होती है ना, एक नेक्स्ट लेवल है। वेट एंड वॉच, इसका और एक अगला वीडियो आएगा, आप भी सोचेंगे कि किया में आप क्या-क्या चीज़ कर रहे हैं। Thank you sir, thank you so much, thank you Imran, thank you Mahesh, thank you so much.
Abu खैर।
Drive safely and thank you friends once again.